इस वीडियो के अंदर अपन बात करेंगे पेस्ट ऑफ पल्सेज, और पेस्ट ऑफ पल्सेज बहुत ही इम्पोर्टेंट है। पल्सेज में जो इम्पोर्टेंट पेस्ट है उनमें बोरर हैं, सेप फीडर्स हैं और लीफ फीडर्स हैं। इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो है बोरर्स, और बोरर्स में दो इम्पोर्टेंट पेस्ट है। एक तो है Helicoverpa armigera, gram pod borer, जो एक नंबर के ऊपर है, और उसके बाद में है ये ब्लू बटरफ्लाई है, ये भी ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है। प्लूम मोथ, फिर इसके बाद में प्लूम मोथ का नंबर आता है एक्सालेस्टिस एस्टोसोमा, फिर ये spotted bore ball, spotted pod borer, ये भी हालांकि नुकसान पहुंचाता है लेकिन बहुत ज़्यादा अफेक्टिव नहीं है। उसके बाद आता है tur pod fly, Melanargomyza obtusa, और उसके बाद आता है स्टीम फ्लाई ऑफियोमियो फेसोलाई। फिर सेप फीडर्स में है, सेप फीडर्स में एक तो लीफ होपर्स काफ़ी इफ़ेक्टिव हैं, वाइट फ्लाई इफ़ेक्टिव है, और इसके बाद में जो बग है एक नंबर पे जो लिखा हुआ है पोड बग्स, ये काफ़ी अफेक्टिव हैं। इसके बाद में है जो फ्लावर फीडर्स हैं, ये कोई बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है। तो ये जो लिस्ट है, सबसे पहले जो मेजर है इसमें gram pod borer, plume moth, उसके बाद tur pod fly, stem fly, और सैप सकर्स में pod bugs, aphids, leaf hoppers, white flies, ये इम्पोर्टेंट पेस्ट है। अब इनको अपन है वन बाई वन देखेंगे, और वन बाई वन में सबसे पहले अपन देख रहे हैं, ऑलरेडी इसको अपन कवर कर चुके हैं, फिर भी एक बार इसको स्लाइड के माध्यम से मैं आपको और बताना चाहता हूँ प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से। Gram pod borer, gram pod borer की जो फैमिली है वो नॉक्टुडी है और ऑर्डर है वो लेपिडोप्टेरा है। ग्राम पोड बोरर को अपन है अमेरिकन बॉलवॉर्म भी कहते हैं, और ये इंटरनेशनल पेस्ट है। जैसे अपन इसमें मैं आपको ब्रॉड करके दिखा रहा हूँ, इस तरह का ग्रीन कलर का है, काफ़ी बड़ा, ये ग्रीन कलर का, ये ग्रीन कलर का बोरर होता है, लार्वी होती है जो काफ़ी नुकसान पहुंचाती है फसलों को। और इसके अंदर ये तो मैंने आपको ये दिखाया, इसमें भी आपको है, मैं ब्रॉड करके दिखा रहा हूँ एक बार लार्वा को, और इसमें हल्के हल्के हेयर सी दिखाई अपने को देंगे। ये इसकी लार्वा है, और जो मैंने आपको बताया ये भी इसके लार्वा है ग्राम पोड बोरर की, ये इसका एडल्ट है, और ये इसके एग्स हैं, और ये प्यूपा है। ये मैं आपको स्लाइड के माध्यम से दिखाना चाह रहा हूँ। और अब मैं आपको बात करता हूँ जो ग्राम पोड बोरर है, और इसको ग्राम कैटरपिलर भी कहते हैं, ये एक इंटरनेशनल पेस्ट है।
और ये भारत में ही नहीं विश्व में पाया जाता है। इस पर ये ग्राम के ऊपर फीड करता है तो अपन इसको gram pod borer कहते हैं। टोमेटो पे फीड करता है तो इसको अपन टोमेटो फ्रूट बोरर बोलते हैं। और कॉटन के ऊपर फीड करता है तो इसको अपन अमेरिकन बॉल वॉर्म कहते हैं। It is a international pest and polyphagous pest. और इसकी जो मेन विशेष है पहचानने की लार्वा है, वो आधी अंदर रहती है और आधा है वो बाहर लटका हुआ रहता है। अब अपन इसको पहचानेंगे कैसे, तो मैं इसको इसमें है आपको एडल्ट दिखा रहा हूँ। This this one is adult, ये अपना एडल्ट है, काफ़ी ब्रॉड ये एडल्ट है। एडल्ट है वो स्टाउटली बिल्ट होता है। पहले भी एक स्लाइड में मैं आपको बता चुका हूँ और इसकी पूरी डिटेल अपन दे दे चुका हूँ, फिर भी मैं आपको रिपीट कर रहा हूँ। स्टाउटली बिल्ट और येलोइश ब्राउन, इसके येलोइश ब्राउन कलर होता है। फिर इसके बाद में जो दूसरी इम्पोर्टेंट चीज़ होती है वो होती है फोर विंग्स की। फोर विंग्स जो होते हैं, आउटर मार्जिन फोर विंग्स हैं, वो डार्क एरिया में होते हैं, डार्क होते हैं। और कंपैरेटिवली अपन जब इसमें हाइंड विंग्स देखते हैं तो हाइंड विंग्स हैं वो कंपैरेटिवली है वाइटिश कलर के होते हैं, whitish colour and lighter in colour. और इसमें है ब्लैकिश बैंड होते हैं। जो फुल ग्रोन कैटरपिलर है वो लगभग three to five centimetre length का होता है और बॉडी के ऊपर है ब्रोकन ग्रे लाइंस होती हैं बॉडी के ऊपर। ये जो इस तरह की, ये मैं इस लार्वा में दिखा रहा हूँ, ये इसको ब्रो, ये इस तरह के ब्रोकन्स ग्रीन लाइंस होती हैं डोर्सल साइड की तरफ। तो ये है, इसके बारे में मैं आपको थोड़ा दिखाने की कोशिश की है। और डैमेज है वो लार्वल स्टेज इसकी डैमेज करती है, सारे के सारे के सारे उसके प्लांट्स को ये प्रीफर करता है। ज़्यादातर पॉलीफेगस इन नेचर है, लेकिन ग्राम और रेड ग्राम के ऊपर सबसे ज़्यादा ये नुकसान पहुंचाता है। इसका वीडियो पहले भी है जिसमें मैनेजमेंट वगैरह अपन है, पहले ऑलरेडी मैं उसके ऊपर दे चुका हूँ। तो ये इस वीडियो में है अपनी बात हुई gram pod borer की।